करनाल के उपायुक्त निशांत कुमार यादव ने आज करनाल की निसिंग मंडी का और उनके साथ लगते हुए सेट्रों का भी दोरा किया इस दुरान डीसी ने किसानों और आर्टियों से बात चित की साथ ही कंडे के तोल को भी चेक किया वहीं मीडिया से बात करते हुए डीसी निशांत कुमार यादव ने कहा कि हर्याना में गेहुं की सबसे ज़ादा खरीद दो दीनों में करनाल में हुई है करनाल में पूरे हर्याना में सबसे जादा गद दिवस तक खरीद हो चुकी है और दस दिन में खरीद पूरी कर ली जाएगी जब उनसे पूछा गया कि करनाल की जुनला मंडी में अब तक खरीश शुरू नहीं हुई है तो उनका कहना था कि आज से वहाँ भी खरीश शुरू हो चुकी है और उन्हें मैसेज आ चुका है डिसी निशान कुमार यादव ने कहा कि किसानों की जो समस्या है उनको जल्द ही ठीक कर लिया जाएगा और आर्तियों की जो मांगे थी वह भी सरकार ने पहले ही माली है कही ना कही समझने में दिक्कत थी वही मंडी में गेहूं लेकर पहुँचे किसान से जब पूचा गया कि आपको कोई दिक्कत तो नहीं हुई है इस पर किसान का कहना था कि दिक्कत तो कोई नहीं हुई जब किसान से पूछा गया कि सेनिटाइजर वगहरा किया गया है तो उनका कहना था ऐसा कुछ भी नहीं है सरकार के गेहूं खरीद में विवस्ता बनाए जाने की दावेट ठीक नहीं है किसान ने कहा कि किसानों को ट्रेक्टर मंडी गेट पर आने पर सैनिटाइजर नहीं किया जा रहा है सभी मंडियों में खरीद बख्रिया सुचार रूप से चल रही है अपने खुद ही लगाया है है कि लिए बैल आइकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वाद।